हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करेंगे ECS T10 Australia की जो T10 series चल रही है, इसके चौवालीसवें मैच और आज के दिन के चौथे मैच के बारे में। यह मैच खेला जाएगा SNA vs Salzburg के बीच मैच खेला जाएगा। सनासी का आज के दिन का पहला मैच है और स्लेजबर्ग का आज के दिन का दूसरा मैच है। एक मैच इस टूर्नामेंट में इनका आज के दिन में हो चुका है। तो आप वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको दोनों टीमों के बारे में लास्ट मैच में क्या बैटिंग ऑर्डर आई, क्या प्लेइंग इलेवन आई, क्या परफॉर्मेंस करी, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है, सभी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। और आपको वीडियो देख के देने के बाद किसी की टीम की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसीलिए वीडियो को आप पूरा देखना बिना स्किप करें, ठीक है। मैच की बात करते हैं तो मैच की टाइमिंग साढ़े छह बजे स्टार्ट होगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट 3 सितंबर 2024 आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो Seaburn cricket ground lower Australia में मैच है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। और एवरेज स्कोर की बात करें तो 150 से लेकर 160 का बन रहा है, हाई स्कोरिंग वेन्यू है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वेन्यू पर इस सीरीज के बयालीस मैच कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से 24 मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और 18 मैच जीती है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम, यानी बैटिंग फर्स्ट वाली को इस वेन्यू पर अच्छी खासी एडवांटेज है, ठीक है। पहले बात करते हैं पहली टीम स्लेजबर्ग की, जिसके इस टूर्नामेंट में 4 मैच हुए हैं, 3 मैच इनकी टीम जीती है और 1 मैच इनकी टीम हारी है। और जो हारी मैच है वो आज ही के दिन में हारी थी पहला मैच, तो उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग 11 सेट कर रखा है। पहला प्लेयर है जो ओपनिंग कर रहा है वो है इमरान आसिफ और जेसन गोरिया, ठीक है। पहले बात करते हैं इमरान आसिफ की। आरएफ जो लिखा है, आरएफ का मतलब रिसेंट फॉर्म है जो इसी टूर्नामेंट की है सभी प्लेयरों की, ठीक है। इमरान आसिफ ने इस टूर्नामेंट में 4 मैच खेले और बल्लेबाजी से एक सौ अट्ठावन रन बनाए। इंपॉर्टेंट है क्योंकि शानदार बैटिंग कर रहा है, ठीक है। और साथ ही आपको किसी ना किसी मैच में गेंदबाजी देगा, अभी तक करा ही नहीं है लेकिन गेंदबाजी करवा सकता है, क्योंकि रिकॉर्ड देखोगे तो छियासठ मैच में चौदह सौ इकसठ रन है बत्तीस की एवरेज से। बैटिंग तो शानदार करता है लेकिन पिचहत्तर ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छत्तीस विकेट भी लिया, यानी बॉलिंग भी करवा सकता है। इसके बाद है जेसन गोरिया, जिसने इस टूर्नामेंट के 4 मैच में एक सौ इकसठ रन बनाए चालीस की एवरेज से। 5 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 3 विकेट लिए। मिडल और डेथ ओवर्स में आपको गेंदबाजी दे रहा है और साथ ही ओपनिंग में बैटिंग दोनों से ही अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहा है। इस वजह से इस मैच में सीवीसी का बहुत बेहतरीन चॉइस है। ओवरऑल रिकॉर्ड भी देखें तो 40 मैच में 20 की एवरेज से चार सौ तिरानवे रन है, 55 ओवर की गेंदबाजी 30 विकेट लिए, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नंबर 3 पर बैटिंग कर रहा है आकिब इकबाल, जिसने इस टूर्नामेंट के 4 मैच में उननब्बे रन बनाए, 8 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 3 विकेट लिए। स्टार्टिंग ओवर्स में आपको कंफर्म 2 ओवर की गेंदबाजी देगा। और ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो 90 मैच में 1125 रन है 26 की एवरेज से, एक सौ चौंसठ ओवर की गेंदबाजी 64 विकेट लिए। बैटिंग और बॉलिंग दोनों जबरदस्त करता है। इसके बाद है रंजीत सिंह, जो नंबर 4 पर बैटिंग कर रहा है।
इस टूर्नामेंट के चार मैच में पैंसठ रन बनाए और ये पैंसठ रन इसने लास्ट के दो मैचों में बनाए। पहले दो मैच में इसको बैटिंग नहीं मिली, लेकिन लास्ट के दो मैचों में बैटिंग मिली तो अच्छा कंट्रीब्यूट करा। इस वजह से आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और ओवरऑल रिकॉर्ड भी देखें तो छियालीस मैच में छह सौ छियासठ रन है, बीस की एवरेज से, सात ओवर की गेंदबाजी, तीन विकेट। नंबर पांच पर बैटिंग कर रहा है एहसान यूसुफ, जिसने चार मैच में छब्बीस रन बनाए, छह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। मिडल ओवर्स में आपको कंफर्म दो ओवर की गेंदबाजी दे रहा है, साथ ही जरूरत पड़ने पे बैटिंग भी ठीक ठाक कर सकता है, ठीक है। नंबर पांच पर खेलेगा, साथ ही मिडल ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी। ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो 45 मैच में चार सौ बयासी रन है, तेरह की एवरेज से 68 ओवर की गेंदबाजी, उनचालीस विकेट लिए। नंबर छह पर है जाहिद खान, जिसने चार मैच में मात्र पांच रन बनाए। कुछ खास बैटिंग का मौका में नहीं मिला है और बॉलिंग भी नहीं करवा रहा। ओवरऑल रिकॉर्ड 19 मैच में सड़सठ रन, सत्ताईस ओवर की गेंदबाजी, तेरह विकेट। उसके बाद है लिखित महमूद, जिसने चार मैच में पंद्रह रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड दस मैच में सैंतीस रन। इसके बाद है साद चीमा, जिसने इस टूर्नामेंट के तीन मैच में तेईस रन बनाए, पांच ओवर की गेंदबाजी के दौरान दो विकेट लिए। मिडल ओवर्स में आपको बढ़िया गेंदबाजी दे रहा है और एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बिल्कुल पिक करना है। ओवरऑल रिकॉर्ड भी देखें तो 19 मैच में इकतीस रन, 18 ओवर की गेंदबाजी, चौदह विकेट। इसके बाद है मलिक महमूद, जिसने इस टूर्नामेंट के दो मैच में छह रन बनाए, तीन ओवर की स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी देते हुए एक विकेट लिया। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, स्टार्टिंग ओवर्स में कंफर्म गेंदबाजी दे रहा है, ट्राई करना है और सामने वाली टीम इतनी मजबूत नहीं है, ठीक है, तो इसके आपको ज़्यादा ज़्यादा प्लेयर लेने की कोशिश करनी है और बॉलर को सबको लेना है, ठीक है। इसके बाद है आदिल तारिक, जिसने चार मैच में पांच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। डेथ ओवर्स में आ रहा है, ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड तैंतीस मैच में इक्कीस ओवर बारह विकेट। इसके बाद है मुबासर अली, जिसने तीन मैच में मात्र एक ही ओवर कराया है, विकेटलेस गया है। ओवरऑल रिकॉर्ड तेईस मैच में उनतीस ओवर अट्ठारह विकेट। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है वो है मलिक महमूद अच्छा है, साद चीमा भी बढ़िया है। इसके अलावा आपको ट्राई करना है एहसान यूसुफ को, रंजीत सिंह को, आकिब इकबाल को, जेसन गोरिया को और इमरान आसिफ को। इसके ज़्यादा प्लेयर आपको लेने हैं, ठीक है। बेंच पे देख लेते हैं एक बार कि बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टैट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो, सभी के स्टैट्स हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरी टीम सनासी की, जिसका आज के दिन का पहला मैच है, ठीक है, जिसने इस टूर्नामेंट में नौ मैच खेले हैं, तीन मैच इनकी टीम जीती है और छह मैच इनकी टीम हारी है। लास्ट मैच जो खेला गया उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा। तो पहला प्लेयर है लखमल कस्तूरी, जिसने इस टूर्नामेंट के आठ मैच में दो सौ इकहत्तर रन बनाए, तैंतीस की शानदार एवरेज से, पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए बारह विकेट लिए। बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, साथ ही स्टार्टिंग ओवर्स में दो ओवर की बढ़िया गेंदबाजी देगा और इस टीम का सबसे मेन प्लेयर है और इस टीम की तरफ से किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का सोच रहे हो तो एक लौता प्लेयर यही है, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड सत्ताईस मैच में दो सौ अड़तालीस रन है, तेरह की एवरेज से अड़तीस ओवर की गेंदबाजी, इक्कीस विकेट लिए। इसके साथ में लास्ट मैच में ओपनिंग आया था सत्यम सुभाष, जिसने इस टूर्नामेंट के आठ मैच में एक सौ ग्यारह रन बनाए, पांच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया, ठीक है। तो बैटिंग भी कर रहा है, साथ ही पार्ट टाइम के तौर पे आपको थोड़ी बहुत गेंदबाजी दे रहा है, तो ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड दस मैच में सैंतीस रन, पंद्रह ओवर की गेंदबाजी, आठ विकेट। इसके बाद है जनन गलजाई, जो नंबर तीन पर दमदार बैटिंग कर रहा है, नौ मैच में 421 रन बना चुका है छियालीस की एवरेज से। इंपॉर्टेंट है और वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी का अच्छा चॉइस है, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें, चौदह मैच में 136 रन है, तीन ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट। इसके बाद एक किशन, जिसने इस टूर्नामेंट के नौ मैच में 108 रन बनाए, तेरह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए पांच विकेट लिए। पहले कुछ मैच में ओपनिंग आ रहा था, पर लास्ट मैच में ओपनिंग नहीं आया, नंबर पाँच पर था, चार पर, ठीक है। और वो बॉलिंग भी करवा रहा है डेथ में, इस वजह से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है जामिल ब्रह्मखिल, जिसने सात मैच में चौदह रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड उन्नीस मैच में एक सौ छियालीस रन है, चौदह की एवरेज से, चार ओवर की गेंदबाजी, दो विकेट। इसके बाद है सुमेर शेरगिल, जिसने पांच मैच में नौ रन बनाए इस टूर्नामेंट में, ओवरऑल रिकॉर्ड देखे तो चौंतीस मैच में पैंतालीस रन, अट्ठारह ओवर की गेंदबाजी, आठ विकेट। इसके बाद है रहीम अहमदी, जिसने इस टूर्नामेंट के पांच मैच में पांच ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। कुछ टीम में आप इसको जरूर ट्राई करना, क्योंकि डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करता है, ठीक है। इसके बाद है हमजा भाटी, जिसने पांच मैच में सत्ताईस रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए जीरो विकेट लिए। इसके बाद है केवन वर्मा, इस टूर्नामेंट का लास्ट वाला मैच खेला था इस, इस टीम का, जिसमें इसने दो ओवर की गेंदबाजी कराई और एक विकेट लिया और डेथ ओवर्स में आया था, इस वजह से आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके बाद है नाजिर अहमद जाई, जिसने एक मैच खेला, एक ओवर की गेंदबाजी कराई, विकेट लेस गया। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है वो है नाजिर अहमद जाई, केवन वर्मा और रहीम अहमदी में से किसी एक प्लेयर को आपको कंफर्म टीम में रखना है, ठीक है। इसके अलावा किशन दिल, किशन को, जनन गलजाई को, सत्यम सुभाष को, लकमल कस्तूरी, ये चार पांच प्लेयरों में से ही आपको प्लेयर लेने हैं, ठीक है। बात करते हैं अपन डेमो बेंच की। तो बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टेट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे या वीडियो को पोस्ट करके आप देख सकते हो, सभी के स्टेट्स हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। अब बात करते हैं दोनों ही टीमों के स्टेट्स के मुताबिक। मैंने एक डेमो टीम बना रखी है। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने फिलहाल जे गोरिया को लिया है, बैटिंग सेक्शन से जे गलजाई, आई आसिफ, किशन और आर सिंह को लिया है, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो लकमल कस्तूरी, आकिब इकबाल, एहसान यूसुफ और मलिक महमूद, और बॉलिंग सेक्शन से साद चीमा और सत्यम सुभाष को लिया है। कैप्टन मैंने जेसन गोरिया को बनाया है, वाइस कैप्टन इमरान आसिफ को बनाया है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए यह डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के पांच मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आए। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, जैसे batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।